स्री राधा कांत नमस्तुदि तब्त कांचन गवराण जी राधे प्रंदा बनियस्वरी प्रिसभार्य शुदे प्रणमान रहें दो नहीं तो साफ नहीं होता है बढ्या वीना प्राध्म लक्षय इत्ता सिकामाति तरंगमत्वे प्रिपा मईत्वा मुसरन प्रपर्मा ब्रिंदन मस्ते चर्ना रगिंदम् वेश्रिसनातन प्रभु करुनां भरासे ते रूब दूर्गत जने यावलोपे ते भट जुद्म सुद्मती रभुनात दासे ते स्रीजीवमि पुरुतमं दमतिर दयान भरात तमाधि देवं करुना निदानं तमालवर्णं सुधावतारं अपार संसार समद्रसेतं भजामहिभागवतं स्वारूपं जन्प्रभजंतमन पेतम पेतकृत्यम् द्वाइपायन विरहकातर आजुभाव पुत्रे इतितन्गयतया तरवोगि नेदुं स्तमसर्वपोतरिदयं निमान तस्निं नरायनं नमस्कृत नरंच इव नरूतमं देवी इसलस्वतिं व्यासं थाया तो जय अंदिराइप स्रेक्रिष्ण चैन्च अग्योन आद्र करिष्ण और नमस्क्रिष्ण की्रिष्णा घडान। Hare Rama Hare Rama Hare Rama Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Saravratham Marigurumpadu Padma Nitalila Bravishnam Vishnumpad Ashto Darsat Shri Shri Srimadu Bhakti Sri Siddharthi Goswami Maharaj के चर्ण कमल में Anand Bhati Sastra दड़बद प्रणाव करतां तक पस्यात Marishikya Guru Pada Padma Nitalila Bravishnam Vishnumpad Ashto Darsat Shri Shri Srimadu Bhakti Vedat Shri Lov Narayana Goswami Maharaj के चर्णो सरज में Sradha Puspanjari Arpun करतां उपस्यी वैस्नव, वैस्नवी, माता, पितारिभाईवे, सभी को में जथा जो के प्रणाम करतां गत्त के लिए हम लोग स्रवन कर रहे थे Shri Mat Bhaagavat कथा की महात्मको हम लोग ने स्रवन कर रहे थे ये भागवत कथा की कितने महिमा है तब अगर किसी ग्रंत की महिमा को विशर पर हम जानना चाहते हैं बल उसको कि और चार बिशर पर विवचना करनी चाहिएं तब ही घ्रंत की महिमा पता चाहिए तो क्या है क्या को जानना पर हम आप को बाहता आप में एज बेंसे बेंसे देत है इन पर प्रणानों आइए आठी रखो़ः और इन पनकाफ़ः करने चाहिए पहला नंबर है यह भागवत कथा कौन सुन सकते हैं लेकिन से सुप्देव गुर्ष्वामी बोले परिकी कदिये साधार्न विक्तिये कथा सुन नहीं सकते जिनकी करणो करणो जन्म का कोई पुन्नव दे हो तब यह कथा कोई सुन सकते हैं नहीं तब यह कथा में बैठ नहीं सकते हैं अभी प्रशन आता हैं अगर कोई हमने तो कोई पुन्य ही नहीं थी हम तो लिदे की बड़ पापी पाप दिया हैं फर यह कथा क्या हम सुन नहीं स जब इसको बेस्या उने पड़ी गुरी तरह से उसको मार डाले वो प्रेत हो गया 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 में भगवान गदाधर भगवान नारायन उख्या च्छाब है ठाकुर जी स्वयम बताई अगर कोई गया में एक बार आए अपना पित्रु पुरुस को उद्देश में एक बार पिं लेकिन ये धुंदुकारी इतना बड़ा पापी था जब उसको पिंड़ा देकर घर में आया देखा फिर वो भूत बनकर बेगा लेगा कभी घुड़े बनकर के कभी बिली बनकर के हैं तरह तरह इसको दरा रह था भले तु कोन हो वो बोलना चाह रहा है लेकिन इतना पापी था उसको मुह से बाणी नहीं निकल रहा था उन्हेंने मंत्र पुत कर जो पानी छिड़का करवाए थोड़ा पाप दूर हो गया तो बोला में ते लिया मेरा नाम धुंदुकारी बोले क्यों अभी भी तुप्रेत बनकर पड़ा हुआ हो बोले हां बोले तेरे नाम बैद नाम पर तुप्रेत बड़ा पापी हूं इतने में पाप गया हूं कट मेरे नाम पर तुप सौ बार भी पिंड़ा दोगे ना मेरे को मुक्ति नहीं मिलेगी नहीं उसको मुक्ति मिलेगी कैसे सुर्जिय देवताने बोले इनको इस रिमात भागवत बता समय जिसको कि पुछी तहसे मुक्ति नहीं मिलती है अगर केबल यह भागवत कताने एक बार वेड़ी आए उसको जरूर मुक्ति मिलेगी इसका अगर और कथा में बड़ा आपको बलूब वर प्रापी हो जाए है सारे पाप से तुम्हें मुक्ति मिले याए है इसलिए सुनने का आधिका अगर कोई बोले हम क्या कम जानते हैं अरे हम बहुत बड़ा बड़ी दिए सुने सुनाई कथा गवाम कितना वारा सुने हैं लेकिन गोश्मामितुल सिदाजी कहते हैं बले रामात था जे सुना ता अधाई प्रिष्ण कथा जे सुना ता अधाई प्रिष्ण कथा जे सुना ता अधाई आरा साथ से साजना ते दिनाई आरा साथ से से जना ते दिनाई आरामात था जे सुना ता अधाई आरामात था जे सुना ता अधाई अगर कोई बोलता है अरे कितने सुनेंगे सुनते सुनते हम तो बोर हो गए हैं गोस्वामी जी कहते भई आपर समझो उसको जो अरस है ना भगती है उसको कोई पताई नहीं क्योंकि भगवान की कथा जी करनाव सुना लगता है हमने तुम पैस सुनी नहीं है अगर क्षाओ अगर निया गंगा प्रभारा उस्तर अजो ध्या मतुरा घ्या अब बड़े बड़े दिस्टी यहां तक बीश वर्ग से ऑठ करे पिक था में तकर कि इतने महिंदा क्थाटी कि दीन में एक टाइम रोटी में इसका रोटी का मोहिं नहीं नहीं देका रोटी है अगर इतना रश हो सकता है बड़ भगवान कथा में रश है इसलिए स्री प्रितु महारज को भगवान जो बोले तु बर्मागो वो कहते हैं बोले प्रभू मेरे को दस हजार कान देदो बले दस हजार कान ये दो कान तो बढ़िया लग रहा है अगर पूरा सरी ने कान ही कान हो हैं और हमारे रुपगो स्वामी को कहते ही करना क्राडव करण मिटी भटेते करना गुधे वस्प्रिया मले जो क्रिश्न ये जो दो अख्यर में बताने भगवान कितने रस रख दिये जब तरने में प्रवेस करता हैं उनको यह से लगता है जिसे भगवान को तो स्टिक ना इतने सुंदर भगवान की कता इसे करता है एं जसे रसी की धाराजे से लिए इसलिए भगवान की कथा सुनते सुनते किसको कभी अरुची वती नहीं सुवे वस्वामी जैसे ब्रह्मा ज्यानी भी जब उनने कृष्ण की एक कृष्ण की महिमा जुत तर एक स्लो को सुने न वो बहुत बड़े ब्रह्मा ज्यानी थे लेकिन उनने कृष्ण कथा में इतने रस है उनने सारे ब्रह्मक ज्यानी को धिकार देकर की वो बाहर निकल करके आए और उनने भागवत कथा सुनी कथा सुनने का कौन अधिकारी दूसरा जो भांगवत का विषय वस्त स्कुप्या दुनियादार की कोई बात नहीं आराध्य भगवान ब्रजे सस्तनय तद्धाम ब्रिंदावनम रम्याम काची दूपासना ब्रजवधु तो बरगेन जाकर्पिता भागवत में जो बिशेवस्तु है वो कोई सांसार की बात नहीं जिसमें भगवान क्रिश्न की कता है जिसमें ठापुर जी की कता है जिसमें और उनको जो प्यारे भगतों की जिसमें कता है इसलिए इसका नाम है स्रीमात भागवतम इसका एक आर्थ है जो स्वयम भगवान के मोह सणकी है दूसरा आर्थ है जिसमें केवल प्रभभव की चरित रहे है तिसरा आर्थ है जिसमें केवल भगवान की जो शुद्ध वक्त्त मैं नारत ब्रजवासी ब्रजगोपी राधाराणी जिसमें कोई दुनिया दारी की कोई कता नहीं इसलिए इसमें चारि अख्यरे भागव अर्थ ये चारि अख्यरे इसका मत्व किया होता है बहा मतलब बहाती सरवेशों लोगेशों कहते हैं क्या कहते हैं गुरुजी मेरे बहुए कि कथा सुनाइब गुरुजी कौन है करते हैं क्या कहते हैं कैसे नो vendor भगवान क्रिशन जब ये दुन गो सश्टी की貌 ब्रहूंधा बिट्रोफवड ब्रह्माजी को बहले तुम्हारे काम सेखोड़ी करना अंता है हर की दुंधा लीकनि अध्यसने-ध्री दुमौ्हारे काम संखार कशिते हैं अब ब्रम्णा जी कहते हैं प्रभूप आप तैपि यह स्रिष्ट का काम हैं या दून हैं रजगूण का काम है ये रजगूण से मुक्ति कैसे मिलेगी गर आप साथ दिन तक ये भागवप कतचा सुनोगे न ये रजगूण ब्यापत न करेगा और यह भागवत कथा की प्रभाव से यह दुन्या को सुझ्ष्टी कर सकते हैं। बगवान को इसनु आए। बुले प्रभु आपका आदे से तो यह दुन्या को मैं पालने कर सकता हैं। लेकिन यह लख्मी को कैसे पालने करूं। बहुत आप भी सुना और सुना देखो कथा कितने माद हो। जब नारायन और व्यावास गर्द में वैड़ी करके कथा सुनाते ही। माह लट में वैड़ी कथा सुनती है। हम लोग तो साथ दिन कथा सुनेंगे। लेकिन नारायन कितना दिन में कथा को मुष्राम देते हैं। बले वह जब कथा करें एक महिनातर। बड़ी सुन्दर Vetekar करते उगए। एक महिना में एक कथा पुरी करते है। अब नारायन की कथा हो गए हैं। अब यह माद लट मी वैड़ी कथा करते हैं। लग में करती है अभी संकर जी आए बहुले प्रभु आपका आश्री बाद से यह दुनिया को तो संधार में कर सकता हूं लेकिन यह जो संधार का काम है यह तमगुन का काम अभी तमगुर से मुक्ति कैसे मिलेगी खृष्टने ने कहा देखो संकर जी आप भी कथा सुन और संकर जी कथा करते हैं जानते हो कितना दिन में कथा विश्राम देते हैं एक साल करते हैं बड़ी सुन्दर व्याख्या करते हुए बड़ी सुन्दर उदाहरन को देखर के संकर जी एक साल में कथा करते हैं जब उनकी कथा समात हो जाता है पर मां पार्वती कथा सुनाती है भोले वावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावाव और संकर स्वयम बैठी करके दो साल तब ये कथा पूरी होती है प्या क्या करते हुए बड़ी सुन्दर रूप में देखो ये कथा की कितने महत्व हैं इसी कथा की प्रभाव से ब्रह्मा जगत को सृष्टी करते हैं बिष्णो जगत की पाल में करते हैं और संकर जगत को संधार करते हैं मतलब कि या ये जगत में जो सृष्टी सिति प्रढ़ाय हो रहा है दुनिया में ये भागवत कथा की प्रभाव से सारे काम हो रहा है समझो ये कथा की कितने महिमा हैं एक बार कथा की जईकारो बाल स्रीमाद भाव वह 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 बते कथा मृता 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 हुए इसलिए कि भाव मतलब क्या होता है भाव भाती सर बेशु लोकेशु जो कथा ब्रह्मा लोग में जो पतासी भी लोग में और जो पतासी बिश्नों लोग में स्वयल तो है यह इसलिए जो पतासारे लोग में सुभाइबान बहुत गव मतलब किया अब लोग जाद करना कल आम सब्सक्राइब कुछ होगा ठीक है यह भागत का मतलब किया अग जो बोल पाएगा ना इसको में आम दोगा बच्चे लोग जो बीचे वैटना तीन लड़की जो पासं में घबनमां अलग बढ़े जाओ तीनों अलग बैटास अप्रेटी जो आलग को जब हो आया ए ओ यह है कि आत्य कला आउसकों में क्या कठास टुशुगरा गया जिसल्य अनलग हो जाओं और पहल अगर्द दिवी जो कत्था को नारद आधी बड़े बड़े रिशी लोग भी शुभी देव गुस्वामी संकर जी ब्रह्मा जी तता देज्ञान जिसकी महिमाको बड़े साधु लोग भी संत्र लोग भी जिसकी महिमाको दाद कटें इसलएं आधा भाद बलबब बलेब्बा मतलव या बलेब परिष्टा सर्व सास्त्रेस को बलेजितने सारे सास्त्र में ये भागवत गरंत सर्वरष्ट है इसलिए स्वयाद रजी जब भागवत गरंत रचना करें के पहले उनने सतर पुराण को रचना की लेकिने सांथी नहीं है इसे भागवत गरंत को रचना की पुर्ण रूप में उनका स्वांती बिली इसे भागवत गरंत ब्रह्ण सुत्रानाम भागवत क्या है बली ये ब्रह्म सुत्र का आता है जो महावावावत भागवत गायति असरुपासो गायति मंतर का जो ब्याख्या ये भागवत गरंत बैत का जो सार है इस जिमात भागवत अगर ये भागवत रस को कोई पान कर लेना घर तो दुनिया में और किसी चीच सुनने पीचाने करेगी भागवत रस को पान कर लिया मतलब से जो सारे रस तम्हाई पान हो गई सारे वे दुप्रान उपर नीसाद सब तुमणा उदे इसलिए भागवत गायति में इतने भागवत को हैं चानलुए इह एक भागवत सारे गरंतों का सार शरी भागवत है इसलिए भागव कपके और कि भूबने कवायर नहीं को अगरने कि अधिकाल से जर्म ले रहे ही जर्म ले रहे ही और संसार में आने पर तन और कोई भळवत कथा सुनेगा अब का सारे जीवन जितने दूख करके और ये भवस अगर से पारह करके हम भाकुर जीगपास में चले जाएंगी इसलिए भागव और यता हैं इसलिए इसलिए तमादी देवं करुणा निदानम तमालवनम स्रुःदाब तारम अपार संसार समद्र सेवं भजाम हे भागवतम स्वरूपम बले जो स्रिमाद भागवत ग्रन्त ये सक्ष्ञाद भगवान क्रिश्ण हैं ये स्वयम ठागुर जीवकल्यान करने के लिए कल जिग में हैं ये भागवत ग्रन्तव में भगवान स्वयम इसे जग में प्रकट हो बेठा गुर जी हैं इसलिए वैंais लेगrob खरन लेगा भगवान कृष्ण यह संसार छोड़ करकि चल लिए मय्या कुंथि कुछ पता चला क्रिशन ही जगथ में नहीं प्राण होरा ने चीकिया रड़्य होुअ यह दुनिया नहीं नहीं तंडॅ को एक जह समें प्रांडवन नहीं रहा बेटा कैसे हो सब कुसल मंगल है ना तुम्हारी बले हां कुसल मंगलत है लेकिन मेरा मन बड़ा उदार है बले क्यों बली ब्रिंदावरें को ही राजा को कम सभा देता है जब प्रजा हो तब राजा क्योंकि भगवाल कृष्ण जब यह जगत छोड़ करें गए जितने पसू पकी किड़े मकड़े तक भी उनको लेकर अपना धाम में गए इसलिए स्री रहुनात आसगोस्वा में एक संत कहते हैं ब्रिंदावने के ब्रिक्षपो मरम ना जानी कोई डाल डाल और पत्ते पत्ते में स्री जाधेर आदेगी तो ब्रिंदावरें के जितने पसू पकी एक ब्रिंदावरें कोई है नहीं है लेकिन परिक्रित महाराज पताह भी च्रिश्न तो एक स्कूर्व में गए लेकिन दित श्वरूरुप में पुर्ना इरूतrą ब्रिन जाते ही रहसको पताहिए उनके कुल पुरहिता संडिल सांधिय लिशी को बुलाए बले आप कृपा करें के ये ब्रंदा बना धाम की तुरह महीं मागाओ सांधिय लिशी कहते देखो भगवानी की दो तरह का लिला है एक उनको बेवाहर की लिला और इनकी एक बास्तव लिला सही लिला बेवाहर की रूप में देखो भगवानी जगत छोड़कर चले गए लेकिन बास्तव रूप में देखो ना कृष्ण कहीं भी नहीं आप लोग ब्रंदावन गए हो कौन-कौन गए हाथ उटाप कौन कर दो आप देखना ब्रंदावन में दो बन हैं एक हैं दुबन और एक हैं सभाथ कुझा निकुजवर गएगी नहीं आप लोगने देवबन को आप देखना कभी साम का समय में जाना और कभी जाओ तो देखना वो बन में बढ़े बहुत सारी बंदर बंदर ही हैं लेकिन जब साम होती है ना आप देखना ये बंदर एक-एकर निकलना से लिए एक ए अपने आप निकलना से लोगने वो सबके सब चले जाते हैं इसमें जो दो मंदिर में देखना ठाकर जी को फूल की सज्या लगाते के लिए लोटे में पानी रख लेंगे दांतन रख लेंगे लडू रख लेंगे लेकिन सबरेज आ करके देखो भी लड्डू आई मिलेगी लोटे में पानी कभी नहीं मिलेगी है आप देखना जो फूल की सज्ज्या लगती है वह यह से लगता है जो रात कोई आए और उसमें विश्पराद करते हुए अगर कोई जो जबर्दस्ति रोग जाएगा हमें देखना चाहता है वह गुंगा बढ़ जाएगा तो मर इसलिए अभी भगवान पुर्ण रूप में ब्रिंदावन में है भगवान कहीं नहीं गए लेकिन हमें क्यों नहीं दिखती है सांधिल यरिसी कहते हैं कि इन्नी आखों से प्रभु को तुम देखने सकती है क्यों हमारी आखों में काम क्रोध लोग मोह मदमात्सर जबरा हुआ इसलिए ब्रण्मा कहते हैं प्रेमाजन छुरीत भक्ती बिलोचनेन संतह सदैव रिदेशु बिलोकयंतम जो साधु है जब इन्नी आखों में प्रेमरुपी अंजन काजल को लगा करें तभी जाकर के प्रभु का दर्सन मिताने तभी जाकर के बले संतह सदैव रिदेशु बिलोकयंतम जो सुद्ध साधु हर समय प्रभु का दर्सन करते रहते हैं क्योंकि जम अचिंद गुनस्वरुपम गविंद माधि पुरुसम तमाम भजा में ये ब्रह्मा कहते हैं गवान ये हमारे बुद्धी से विवेट से भगवा में अतीत है इनी जड़ों नेत्र से प्रभु का दर्सन हमें नहीं मिलती हैं ये पिता महा ब्रह्मा जी ये बात को कह रहे हैं इसलिए जिस नाय प्रवाद को पिता मारने के लिए बहुत उखिजिगा पहाड को उपर से पहेक दिया आग में बैठा दिया बहुत उखिजिगी जब उसको मार नहीं पाया बले बताओ तरह प्रभु काहा है प्रवाद क्या गेप्राइं ये बताओ मेरे हरी शाजी नहीं कहा तो बताओ मेरे प्रहु सर्भत रrek थाकर्त सर्भत रहे उषमें मैं क्या है मैरे को देख रहा है प्रहु बैट हुए मैरे को क्यों नहीं दीख रहा है बोले पिता जी आपका आखव है ना कि ये काम करोद लोग से बरा बड़ा हुआ है आपकी आखों से नहीं दिखेगी लेकिन मेरे को दीख रहा है ठाकुरुजी वैटे हुए सचमुर्श से ठाकुरुजी को देखा मुस्कदा रहे है हिरन करस्वने का पहले तो तेरे प्रगवान प्रकट हो गए बल से नर्सींग भगवार की ये जो भगवान प्रकट भी आखों से जाए कार दो बल भगवार नर्सींग देव की ये इजलिए यहां पर स्री सांधियल निसी बताया थे बज्रनाव कृष्ण कहीं निले अभी भी हमारे संप्रवार्ण तो संपरदाय में एक संटों गये जिनका नाम था से सनातन दोस्माम उससे समय नवाव बंगाल का नवाव था उसका ये प्राहे में निश्चर थी हम तो नवकरी पानने के लिए रिस्पत देते हैं और उनने नवकरी चुड़ने के लिए रिस्पत दिया पताय कितना पैसा दि कि मोड़ने के लिए 10,000 स्वर्न मोहर उनने कैसे नवकरी चुप जाए हर में ब्रिंदावने ना करके प्रहुता भजन करूं इतने उनने सोने की मोहर उनने जो जेल की पर ठाना दे करके उनने भागते हुए और उनने इतना भजने किया हम तर आकुर को दर्सन करें के लिए मंदिर में जाबते हैं लेकिन यह संत इतने बड़े हुए ठागुर्ट जिनको दर्सन करने आते हुए वह इतने बड़े संत हुए इनके एक दो कर्दा सुनलो नित्य नियम था गिरीराज परिक्मा करने रोज परिक्मा करें वरिंदावने वेच आते तो चल-चल करके पू प्रिंदावन में आखर के कुछ छा के धिन इतने पूरा परिंदावन से जाएंगे गोर्धन परिंदावन साँ चलते मठूरा में माधो गुरी फ़र बिंदावन राई फ़र को चिछ पागे इतने वड़े संतर थि एक दिली परिंदावन करते-जेटी के महीन आती एक्दम चिलचिलाही धूब और उनने एक ब्रिखवर चत्थक करके बैटी गए जब बैटी गए इतने में स्वयम कृष्ण और बल्राम प्रड़ू अपना चुनरी से उनको च्छाया कर रहे थी ताव और कृष्णा इनकी सर्ग को अपना जंगे को पर रखे हुए थे जब इनकी होस आई थाकुर जी कहते बले सनातर तो जिन्देग वह पर ये परिख्मा लगाया अब तुम ब्रिधों हो ब्रिदावन में भाजन उमर करो और इना कष्णा मत क्या करो तुम्हारी कष्णा हमसे दिखार नहीं जाता है लेकिन उनने वले जटतक ये सरी रहेगा न तक तक तही परिख्मा में जरूरूंगा मैं अपना नियम नहीं छोड़ सकता हूं तब कृष्णा ने कहा देख बेटा मैं तरे वह कोई की चीज देता हूं अगर इसको चार बार परिख्मा करोगे ना तो गोबर्धन परिख्मा करने की फाल मिलेगी तब भगवान कृष् अगर तुम इसको चार बार परिक्मा करोगे ना तुमको गिर्राद गुबर भन परिक्मा करने का तुम्हें फाल मिलेगा अब लोग ब्रिंदावन जाओ तो एक राधा दामोदर मंदर में जाना देखोगे अब भी उस सिला उसी मंदरी में देखना चब्वीस गंटा लोग उसको परिक्मा करते रहे तो तक अगर उसको चार बार परिक्मा करने से तुम्हें गिर्राज गुबर भन करने के फाल मिले यह रोज परिक्मा करते थी वावा ठाकुर जी दर्सन दिये यह रोज आते थे कहां मतुरा में वहां पर एक चौवेनी थी चौवेनी जानती हो जो चतुरुबेद को जानने वाले जो ब्रामन हैं उनकी पत्नी को चौवेनी कहती है और उनकी घर में मदन वहन एक ठाकुर जी रहते थे और वो माता जी के एक बेटा था जिसका नाम ती सदना और जो ठाकुर जी थे ना यह शाख्यात रूप में यह प्रकट हो जाते थे और उसको बेटे को साथ में खेलते थे वह चौवेनी में इतने भगती थी वह समस्त थी मेरे दो लाला है एक मदना और एक मतल़ेये बेटा मेरे दो लाला है है अब थाकुर जी सको गोप में रिखाते थी मतल़ें इतने की अंधर मरे भक्ति States कि और ऊatureให be sousके में वो लेंगे चलेंगे जो कुझ बोलोगेback यह संत रोज नियम हो था क्या नियम था गुबर्धन परिक्मा करके मतुरा में ठाकुर को दर्शन करके थे एक दिन देखा यह दोनों बेटे बच्चे गुली डाना कहले रहेंगे और दोने में सर्थ हमले देख जो भार जाएगा एक को कंथे बैठा करें यहां से वहां के ल जिसको घुड़ा बना करके वहां से वहां तर गाई फिर दो भार खैल हुई तो अधूजी सव्यम हार गए तो जो सदना था भूड़ा बन तो गोड़ा बन मैंने पहले बने चुता अब त्यरा बारी है ठाकुर जी बहूं बैठने के लिए ठाकुर जी किया तिये वह इतन पानी जब किर्टन हो तो यह पानी देना अभी पानी देना जब किर्टन हो तो पानी देना अभी ठाकुर जी वो तो मंदिल को अंदर में चले गए और यह पीछे से काली देते जा रहा है तो बारी आए तो मेरे को बना दिया तरे को बना तो बाग नहीं लेकिन यह लीला है यह सनातन गोस्वामी देग रहे ते जो इसने तो बढ़ा दिया उसको कल आवना खेलने के लिए तरह मज़ा चखालूगा है एक दिनी वो बाब आगए वो रोज हो जो माता जी थी ठाकोजी को खेचड बना खरी की खिलाते थी जो कपड़ पहिन करके सोती थी उसी कपड़े में अभी कपड़ा नहीं बदलाया अभी सोच्व क्रिया नहीं थी और इथर दांतन करती थी और दूसरे तरप में उसी पिछे खिचिड चलाय करती थागों को खिलाती थी वह संतर ने का माता जी क्या कर रहे हो भगवान भोग लगाओ अभी स्नान भी नहीं किया तो पहले तो आटाज बातर नुद्धी नहीं पहले जंगल में सवच्छक्रिया के लिए जाओ पर यमुना में स्नान गरो फर आओ स समय लगेगा लेकिन बच्चे नीद खुलते भूग लग जाती थी और माता जी दोनों को खिचड़ी खिलाय करती थी बले इस नहीं करने आए बहले सनान करो पवित्र बनो फेर हैं फर कल्ची लेकर खिचड़ी बनाओ तो इधर ब्रूस कर रहे हो पीछे से खिचड़ी चल वो माता जी कई सौचक्रिया के लिए सनान करका जगल में और ना करका यह समय लगेगा दोनों बालक बैट करके रो रहे हैं बले मैया हमें खिचड़ी खिला दो मैया भूग लग रहे हैं मैया हमें खिचड़ी खिला दो यह संतर देख करके बले देखो आज माता जी सौचक लेकिन ठागुर जी रो रहें ठागुर जी देखो इनकी प्रेम में कितने बसी होता है क्यों वो जो माता जी है ना वह अपना बेटा मानती थी अगर आपको बेटा को भूग लगे अगर बेटा मैया मैरे को दूद बिलाओ मैया सोष्टी नहीं लाइब दस्मान मैं कि आप ब्रुस नहीं लेस्जिता करव कर ऐसे सवस्ति हैं नहीं सोष्टी है वह जीसी अवस्ता में हो उसी अवस्ता को खना घुला इसलिए आप भगवाल को अपना बेटा मानती थी एक दिन ठागुर जी बाबा को बले बाबा तुम मेरे को साथ हमें ले चलो तू कहां जाओगे मैं तो किसी तरह स्था चून लागर के आपका और बगर नमक के टिक्या बना करके आजमत से करिखा लेता हूं मखन हो तू यहां रोज रोज मंखन मिष्री रावरी और रोज रोज वढ़या तरब और को घाना मिलता है। तुम एसाथ कहां जाओगे और तेस पिता जी न लात गयता थी तब इसारा पेट नहीं इattend बता था।ू घर घर में मकछन चुरिकर के तू घर hogar में मकछन चवरी क प्रदावन वियारी लाल की जय जय स्रीराँ जय जय जैजैए स्री रादी करते हैं बले देख बज्रनाव कृष्ण अभी कहीं नहीं गए अभी मी कृष्ण ब्रिंदावन में पुर्ण नहीं लेकिन जो संट भजन करते हैं थापुरुजी अभी भी उनको दर्सन देते हैं अभी में ठाकुरुजी दर्सन देते हैं इसलिए आप लोग ने बांके विहारी का नाम सुने होगी उनको किसने प्रकेट की आईदास में वो मिट्टी को नीचे रहते थे इनकी भजन की प्रताप से स्वयम ठाकुरुजी जो नीचे रहते थे ठाकुरुजी स्वयम उपर के आ गए इसलिए अगर कोई भक्ती करता है अभी भी में ठाकुरुजी उसका दर्सन देते ही जै जय जय स्री रादे । थाकुर का डर्सन के से मिलेगा तुमको मिलेगा अधर ब्रिंदावन धाम का सेवा करो ГИरत। प hai कोटिए लीला भूमी द्रें अंतर ध्यान वरते जा रही है लीला भूम विक तों प्रकास कर वा अवा द्रकास करो परू भूरर अभजरणवने, जितने प्रिंदावल्त हैं में अब थाकूर दरशन करते है ना इतने थाकुर जी किसने यह प्रकट गया ये कृष्ण का बेटा का बेटा इन्होंने ये सारे बड़नावने सारे थाकुर को इन्होंने प्रकासित किया अभी जो नंदर गांव बरसाना पोसी जाबड एतने सारे ब्रश्च में आप जास्थान का नाम सुनोगे ये बजरनाव जैसे जैसे प्रभुन लिला की थी भगवान एई से उनको बजरनावनम नाम रखा जब उन्हें ठाकुर जी की उन्हें सेवा की प्रभगवान की कृपा इसको पर में ठाकुर जी की कृपा हुई बल्द एक समय कि जो क्रिश्चे का 16108 पट्राणि थी वो प्रिष्चन विरह में बढ़े दुखी क्रिश्चन जब चले गए प्रजवासियों को उन्हेंने सांतों ना प्रदान की थी। विद्धव जी तहां मिलेंगे गिरिराज लड़ेंगे। अब लोग गिरिराज परीक्मा करने गए हैं। कौन कौन गिरिराज परीक्मा लगाए हुँआ। अब देखना गिरि राधा कुंड़ से पहले स्री उद्धव कुंड़ भूराएं। बल अभी भी उधव जी वहां पर घास बन करके अभी भी उधव जी वहां भजन करें उधव जी इसकी रहस्य बताए जो चलो हम सब के सब से गिराज की तलेट में जाते हैं सब के सब गए और वहीं पर उन लोग ने बड़ी सुन्दर किरतन करते हैं बले को बेन जै जै घॉपाल जै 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 जय राधा है जना ş transc की राधा रमना है प्रया गोबिंदा जै जाए जाए पाले जै जाए राधारमन प्रक्रिशना आरे कोबिंदा जै जाए आरा दारमन प्रक्रिशना Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare. हारे ख्रिष्म हाठी किश्णा ठिर्ष्न किश्णा खार । हारे राम हारे त्रम्राम किश्णा धर Ihrer हाठ 10 फ्रोप। आप भूझा पैल न है आप प्रीचा के तह मोझा के कलबाना मीना विए मानी ओकल्ट भी एए ै अरे प्रूब लिग अरे प्रेहई 7 करण दो ब स्लिग की टोब के पनwać बाए आप तेव dalॉब किष्णा हरे हरे राम हरे राम नाहम राम हरे हरी है बोल हरे मिलेवल हरे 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 शरुड़ खी धृड़ Tammy राजी राजी लाजी अबिसा बढय दने दरी राजी को बने दरी राजी राजी आधार हर नपे राजी राजी अनल कि लाजी नमस्त टरी राओ़ी राओ़ी ऐनाधार रादार झार रादार विगरोटा-झार थी रादी राओ़ी ‫अमदने मोंने में अधे राधे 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 आप सेवेचा इन्हीं। कि अधिया जब सब के सब आखे आखे इधार जब सब के सब करते की कि प्रभाव से उद्धाव जी धास बनेट के भजन कर रहे थे अर्व स्वयम उद्धाव जी वहां प्रकड़ासन भी तब महिस्वी ओने पुछा है उद्धाव क्रिश्ण तुम्हें ब्रज में भैज करके ये ब्रजवास्यों को सांतुना प्रतार की तुम्हें अभी बताव हम भी क्रिश्ण बिरह में बड़े धूपी हैं अभी हमें क्रिश्ण कैसे मिलेंगी किरिश्ण जब ये दुनिया च्छोड़ कर जारे थे मैं एक ही प्रश्ण किया था तब क्रिश्ण ने कहा ये उद्धाव मैं हर समय नहीं आता हूं और आ सब्सक्राइब निए क्रिश्न कभी जगतने आते हैं अर दौबर में यह कर्यों कि में स्रीचत्रना महाप्रूप नहीं आते हैं यह ब्रह्मा का एक दिन में ब्रम्हा का एक दिन कितना बड़ा वताने, तब इसी जगत में क्रिश्णा हिसाभ करो, कली जुँन का जो परमाईू है, तो चार लाग बत्री से हजार साल, ये कली जुन इतना दिन तक चलेगा, अभी कली कितना दुभी हुआ है, अभी कली के वला सारी पांचाँ जार साल भी यह कली की सुरुवात अभी है लेकिन कली की सुरुवात में इतना पहब होना शुरू हो गई जब यह कली घौर रूर धारने करेगा न वहां पर बताए माताएं बच्चे को काट का गरेखाएगी और उसी समय धर्मकुर्मकुछ नहीं रह जाएगी काट काट मार मार यही सब काम होई जगत में इज्यत नाम का कोई जिवन रहे पसू जैसे जिवन का पसू जैसे जिवन परमायो चार लाग बत्री से हजार साथ कि द्वापर जो का उसको दोनों को मिला दो मताओ इतना चार लाक बातिस लाक है किना होगा आट लख चौर सथीहादा अभी तरते आज सब्सक्राइब जितना जुग जितना साल हो गया इसको मिला दो इसको मिला वरकत एक महाजूग होता है जिसको एक मन्वतर कहते हैं एक मन बदलता है और जब चौद मन बदल जाएंगे चौद मन्वतर में ब्रह्मा का एग देगे मतलब एग हजा चतुर जुग जो बीत जाएगी तब भी जाकर के भगवान कृष्णा इस जगत में भगवान कृष्णा आएगे हर द्वापर में कृष्णा नहीं आएगी हर कली में कृष्णा महाप्रभु नहीं हर त्रत्यार में भगवान राम नहीं आएगे तब भी आएगे ठादुर जी इसलिए उद्धाविज ने कहा महीसियों को देखो महीसियों यह कृष्ण अभी आपनेवेल नहीं अभी है लेकिने कृष्ण और एक उपाएभ में बता है अगर कली युग में मेरे से कोई मिलना चाहता है दूसरा उपाएई क्या है यह ऊपने कहते हैं अगर यह भाग वत रथा सब्सक्राइब मतलब ये भागवत नहीं ये कृष्ण स्वयम कली युग में ये भागवत रूप लेकर जाए कृष्ण कहते हैं कली युग में जो बेक्ति ये भागवत कथा सुनेगा कद ये भागवत कथा सुनना और मेरे से मिलना कोई अलग नहीं कोई अलग नहीं हम कथा नहीं सुन रहे हैं साख्यात भागवान से हम मिल रहे हैं कथा नहीं सुन रहे हैं ये कृष्ण खुद बोल कर यह उद्धावत कुणड़ा है इस तरफ में उध्धाव कुंड़ाई है तर्फ में कुस्म सबर्ब वहीं पर उनने महीशियों को सर्व प्रतब उनने हम तो एक सप्ता हो सुनेंगे वो एक महिना तक वही पर ये भागवत गता सुनाएं जब ये भागवत गता विश्राम हो गई ये भागवत ग्रंत से स्वयम ठाकुर जी परकट हुए वो राधाजी को साथ में ब्रजगोपियों को साथ में ग्वालवालों को साथ में नंद जैसोदा ये संके सभी भागवत ग्रंत से ये सख्यात महां पर प्रकट हुए और महीशिया जो कृष्ण बिरह में दुखी थी सख्यात कृष्ण दर्सन हुई इसलिए संदिवलर जिसी कहते है बडिरनाग ये भागवत नहीं ये कली जुग में कृष्ण स्वयम ये भागवत ग्रंत रूप में प्रकट हुए इसलिए भागवत कथास वे इससे सथमें कृष्ण दर्सन और कृष्ण दिर्यावत मारी दूर हुएगी बलब स्रिमाद भावत कथा मृत रूप की दामшт एंधान मारी बलच नुक केए। जए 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 स्री का स्री राही जए जए स्री राही जैए स्री राही जए जए स्री राही नटिएं जए जए स्री राधि अब्रजशमा उद्रम्थरा कमल व्रिंदामन मकरंद रजवनिता सब पूस्प है मधुगन गौकूल चत्र कि ब्रजशमा उद्रम्थरा कमल व्रिंदामन मकरंद रजवनिता सब पूस्प है मधुगन गौकूल चत्र अरे बोहन से बोहन से दिल क्यों लगाया है कोई लगाया है कोई लगाया है कोई डर से हाज नहीं उठाए देखिए ब्रिंदान में एक ब्रजवासा हजन है कि मोहन प्रेव बिना नहीं मिलता शाहे करनों को भी उपाए चाहे नदी में नहा लो हजार तपश्या कर लो लेकिन प्रेव के बिना मोहन मिलता नहीं इसलिए दिल लगाना जरूरी है मोहन से तो आए ब्रोड दिल लगाया है हम देखेगी अरे मोहन से दिले क्यों लगाया है मैं जनो या मोजया मोहन से दिले क्यों लगाया है ये मैं जनो या पुचाने में जदोया भूचाने उचलियां से दिल क्यों लगाया है मेरे जदोया भूचाने मेरे दिल क्यों लगाया है मेरे जदोया भूचाने हर बात निराले है उसकी हर बात निराले है उसकी हर बात में है कि ते रावन मेरे जदोया भूचाने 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 में पैंदा सुजा, पुझा थे, जरे जाजे ने को रखाया है, में पैंदा सुजा वो जाजे, जरे जाजे ने कम लगाया है, मैं पैंदा सुजा, वो जाजे, मोहने से जिव्युक लगाया है, में पैंदा सुजा, वो जाजे, जरे जाजे, जरे जाजे, जरे जाजे, जरे झाल झाल उतना जग में तुझे याद किया उतना जग में तुझे लुग में तुझे याद कियाह आगे ए मैं जदो या वो जाने उचलिया से तो महते बिले क्यों लगाया है ए मैं जदो या वो जाने मौखने से ते लिए लगाया है ए मैं जदो या वो जाने ए मैं जदो या वो जाने मेरे प्यार में दिले भी आ न दिया मुझे इस जग से बेखा न दिया मुझे जदो या वो जाने मैं जदो या वो जाने मुझे जदो या वो जाने तो पेले दान ही है वो ऍटासलिटेटे, हर्क अधिके समत देटों, तनुक्त विखेगे काम जने के जने कवरते। सब्सक्सक्रादागज भी एखेर कीन इसलिसा फिरूं, भी जना जना एखेगे जना और मैं जानो या वो जाने मैं जानो या वो जानी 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 सब यह पर हाग ठाएंगे और हाग धग्त आपको क्या बोलना है क्या मुझना है फुरनेक जोरते आज गुरत है कि कुछ आवाज में आज़े क्या मुझना है आपको राग बटा कर पाली मजा के आपको पाली आवाज पो क्या मुझना है फुरनेक जोरते गुलेंगे सभी लो प्यार की बोलो तानी बजाके आपको प्रिस्तावन में प्रिस्ति गदिन में इसके गौर कुछ में ये तानी गली में इसमानी गली में क्या मुझना है आपको पाली में इसमानी गली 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 म अरे मुल्स ख़लो, इए फाद समोला 10 अपीला बे, अबिनदारे रवन दे आन यजी क्ले 7 अरे भाद ज़ूलो, आपेलान का्ट nåं में इए इए मौर दोनी प्रपोंडे आपे, गह बर मान बेन समर 10 अपीला नपना तरमी, स्रिको बंपे, इए अङण कर दो क्रिंदी यह दो कर दो कर दिक ने कर सकते हैं कम से कम ये डूम खड़तन तो आवाद जाए ऐसे लगा जाए करा है नेक जोड़ते जगर आए पुले भ्रतिन्रावन भिहारि नालगी जै जै श्रीरावे अधितरकस स्वाथे स्वभिक सराथ तेने प्रमर्गा जो आधितवय मुधांति जत सूरयो ते जो बारिम्रदाम जथा विनिमयो जत्रत रिस्ट्गम्रिशा ध्याम्ना स्वेनसदा निरस्तक वकम सर्त्यंपरमधी मही जम स्री सुद्देव श्वामी ये भागवत्र को प्राजम करते हैं वो तीन स्लोगों को द्वरावनने मंगलाचरने की जो होता हैं कोई भी काम करो मंगलाचरने से सुरू करो आप काम बहूत अच्छे तरह से बिना बाधा बिनना से तुमारी ये काम संपर्न हो जाएगा पहला जो मंगलाचरने कदी समंदन बात भान हैं बही करे आप्रिति करेंगे तो प्रेम करेंगे तो किस से करेंगे पर मनागर खें इसलिए ब्रह्म książ शित्रा का जो पहला जो सुत्रा है ऋ अथा तो जीति आएसे शुर्वता हैं गां कता सब जीवन में तो सूमच सबते हैं सबते सब लेकिन जहां सूप ढूननी चाहिए वह वहां नहीं करते हैं इसलिए हमें सुप नहीं मिलता है देखना जिवन आप देश किया है सूप के लिए ने करते हैं सुप के लिए दो काम के लिए सारे काम करते है पेला कारें सूप आये और दूसरा तीज जा जिया जिवन जिवन लेकिन जीवन में दूख कभी जाता है और सुख कभी आता है क्यों नहीं आता है कारण ही जहां तुम्हें सुख ढूंडने चाहिए वह वहां नहीं ढूंड करके तुम गलत जागा पर सुख ढूंड रहे हैं जैसे आपका कोई सामान इहां गिल पड़ा अगर आप बाहर ढू कृण normyer है जैसा कैशा का केश्यों अधे और सराना विश्यों के यार्याइन केशमका नवगा है विजल साथि दस जीयाएला करें कर लिया का कि अंगरी दो सादी कर ने जैसे राएड़े में शातरिल जण मोगा सुख मैं मिले इस वे पर मिलेगा केसे मिलेगा ब्रह्म जी क्यांसा जब तो ठाकुर जी की सर्ण में जाओगी जो आनन्द स्वरुप जो प्रेन स्वरुप जब तक तक नहीं पहुंचेगे ना तब तक तुम्हें दुनिया में सांति नहीं मिल सकती इसलिए भागवत का पहला जो स्लोक है करें ध् प्रिटि किसको साथ मो silicon करें भाइया प्रेंटकव कृष्ण सही करो मेरे तो गिरीधर गपाला दूसरा न न प्रेम करें करूछ इसलिए वो चौन है प्लेशंक प्रम धी मश्य वो परम सत्य भगवान कृष्णा हैं कद वो कौन हैं जन्मा दस्य जता जिन सही जगत का स्रिश्ट इस्ति प्रणायजी की कृपा सही अन्न और वितिरक रूप में जिन को द्वारा सब को चोता है असरप्रता भगवान में यह साव ज्यान ज्यान में परम गुयम जट पिक्यान सम्हिता हैं यह ज्यान सरप्रता भवान स्री ब्रह्मा को ब्रदाम करते हैं और दिरे दिरे यह ज्यान इस जगर में दिरे दिरे आते हैं जिनकी माया ऐसे हैं मुझ्जन पिजात्य सुरय हो हम आगे सुनेंगी कृष्ण की ऐसे माया है ना हमाई बात को छोड़ दो ये दुनिया को जो स्रिष्टी करने वाले ब्रह्मा भी नहीं समझे वाए इसले उनकी बच्छेड़े और सखाकुरुने चीराया लेकिन जब पता सब्सक्राइब ब्रह्मा को बढ़े नाधर लगना पड़ा पर इंद्र भी इंद्र को नहीं सारे देवता का जराजा स्वर्गता वह भगवाल के माया को समझ नहीं बाया वह भी ब्रज में साथ दिन तक मुस्वला धारा से उनने बारिस किया जहां पर कृष्ण गिराज ग इसलिए ऐसे जो परम सत्य को नहीं जो भगवान हैं हम सब के समस्री भगवान कृष्ण की चैनल में बांके भिहार जी की चैनल में हम सब के सब प्रणाम करते हैं बले भाईया कि बले बांके भिहार जी प्रणाम करना और किसको प्रणाम करते हैं बले नहीं कि बले बांके स्री राधाजी को साथ में कृष्ण बती जाओ तो किसी को भी कृष्ण कृष्ण बोलते हुए नहीं मुलेगा क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं क्योंकि हमारे एक संत ने दूसरे संप्रदाय के संत थे बड़े सुंदर इपल बाद में था मैंने स्याम रेंगे मतलब है क्रिष्णा रेंग में मैंने रेंगे वह बड़ा सुंदर पथा लेकिन स्री चैतन वहां बोलते भक्त थे जब उनको पास में गया स्री रगुनातासबस्वामी तो उनने एक स्लोग के लिग करेंगे वह गया तक उस लोग क्या था अना राध्य राधा पदांभो जरेनो अनास्रित ब्रंदा बनंतत अटबिन असंभास्य तद्वाव गंबिर अचिता पुतहस्यामसिंधोरस्यावगाव वह संत गहते हैं बहुते हैं कृष्ण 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 बोलना से कृष्ण नहीं मिलते हैं कृष्ण तीन जागा से टेड़े हैं उनकी भक्ति भी बढ़ी टेड़ी हैं और उनका नाम भी देखो टेड़ा कृष्ण तीन बार जिवाने पलत जाएक नाम भी निकलेगा इसलिए भग्जन काते हैं ब्रज में तो टेड़ो तेरी तेरी नजयर्याव वो इसमें कहतें ग कुल तेरी तेड़ी जमुना तेरो तेड़ो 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 ओंप लों तीन वी क्या है अना राधा राधा पदाम भोज है जब तक इसी राधा रादी की स्वारी जी की चर्नकी धूल पाशर नहीं करोंगे दूसरे चीज क्या जिए ब्रिंदावन धाम क्या है राधा जी की चर्नकी तौरा हो और अंकी तसमीर ब्रिंदावर्ण धाम के जब तक आस्रे नहीं करोगे ना भाईया राधि क्रिष्ण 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 बोलने से क्रिष्ण नहीं मिलेंगे इसलिए अकेला क्रिष्ण को भक्ति नहीं करनी चाहिए इसलिए संत कहते हैं क्रिष्ण को अकेले को भुला करते जो अभिमानी राधा जी की जो अनाधर करते बड़ा अभिमानी करते हैं अगर तुमको ब्रजभक्ति बना चाहते हो ना जो केबल अकेले क्रिष्ण भक्ति करत तोहाँ उसको साथ मिलना है मना करते हैं मिलो उसके ब्लादाइभति को तसाथ क्रिश्ण भक्ती करते हैं है इसलिए एक संफ्र नहीं बड़ा सुन्दर भजने और बंगला बने हैं बल्राधा क्रिष्ण प्राइना मोरा जुगलकि सोरा जीवने मरणी गति आर्नानी मोरा बल्राधा क्रिष्ण प्राइना मोरा जुगलकि सोरा जीवने मरणी गति आर्नानी मोरा आता नंदीर को लेखेली कदा मेरवाना राधाना मिरिया उपार पसा बात जाना अगरेंदीर को लिगेडि गता मेर्थिया जीवने श्योंना गति आर्ना हैं इनियोअ प्राइन कुन सोरें गति आर्ना प्राइना मोरा जुगलकि सोरा जीवने मरणीtał इसका भाव है कब ऐसी दिने आएगा जो कल्पक रिखवर्चे रत्न स्री लासन को उपर में स्री जुगल सरकार को हम बैठाएगे गले में सुंदर मालती की माला बना करेंगे दोनों को गले में पहिनाएगे और दोनों को चामर बेंजन करेंगे और दोनों को सरीरी में बड़े सुंदर सुगंधी इतर सेंट को दोनों सरीरी को हम स्रिधार करें इसका मतलब है अक्रिष्ण भक्ति नहीं भक्ति स्री जुगल सरकार की बक्ति करने चाहिए इसलिए उनको अच्छे तरह से एक बात सुन लो दोनों को भक्ति करते हैं और उसे राहा रानी को दोनों को भक्ति करते हैं केस्व कें लेकिन तिसरे साइब करते है रधा खी करते हैं लेकिन अभर उनको कुछ थें ना बताओ तो किसे माताई नहें राधाजी की क्रिफातों और राधा जी की खुस में खुसी और राधा जी को दुखी में वो दुखी रहते हैं जिनको कहते ही यह मंजरी आएं इसलिए भक्ति कैसे करनी चाहिए स्याम सुन्दक की सवा करनी चाहिए इनको सर्वस्रष्ट सब्सक्राइब होता है इसलिए जो पहला जो स्लोग है कि जो सत्यम परम धीम ही मतलब है वो परम सत्यस्री जुगल सरकार की चैने को हम सब के सब बंगना करते हैं बल स्री राधा राणी की बल स्री ब्रिंदाव नभी आरी लाले की जये जये स्री राधे इसलिए एक स्लोग में उसमें तीन अत्र सब्सक्राइब अत्र मतलब क्या है बले ये श्रीमात भाग बत गरन्थ में जैसे कोई किसी बात को जब सब्सक्राइब ये भागवत ने एक सब्सक्राइब आया है अगर परमसांति अगर परमस कुपाना चाहिए क्या करो ये भागवत अगरंथ को सब्सक्राइब क्या करो सब्सक्राइब परमस करेंना बड़ंप ये क्रिश्ना मन उसके किसी तहसे धजवान में अपना मन बलाब अब देखो कहीं हम आज प्रशुकी करेंगे आभ देखना दस मिली बैठों देखना एक मुस्टी पैज लगीगा वह आच बंद करते ही बेटा बेटी दुनियादारी दुकान बता यही याद वह प्रफियाद में आईगे नहीं लेकिन जैसे यहां पर बैटे हो अब का मन किस चीज में लगे थाकुर जी में किसकी सुन जाई है थाकुर जी की सुन जाई हो इसलिए एक बहुत बड़ा साध्रे इसलिए इसमें तीन अक्त्रा आया बले धर्मा प्रजीत कईतव अक्त्रा बलिए स्रिमाद भागवत में कोई कपड़ता की धर्म नहीं जहां पर धर्म अर्थ और तांग यह चीज को निकाल दी गई यहां तक भी जो मुक्ति है ना यह मुक्ति को यहां से निकला दे लिए मुक्ति से भगवान प्रापतर नहीं होते हैं जो ब्रह्वा साजुज जो मुक्ति हैं इसमें प्रें क्यबार बात लन की सुझता लुए गर्वासा अमत्रे में घाम जो जीन का परमधर में और जो जीव कोन है और इश्वरा अंस जीव अभिनासी हम सब के सब भगवान का ओलाद है ठाकुरुजी की ओलाद है भगवान वो भूलने का नात यह सारे दुक्वा करते हैं लेकिन भागवत में केवल जीव का जो परमधर्म तो यही बताया है और तीसरा अत्रा देखो भागवत के कथा कितने जगत का नियम है कुछ कारोपर मिलेगा बिना कियो यह कुछ नहीं मिलता है लेकिन यह भागवत यह से कथा है जैसे घर में बैठे हो लेकिन आम को पता चला यहां पर यह स्रिमत भागवत गता हो रही है अगर इसकी मन में इतनी सी इच्छा हो गई मैं कथा सुनने इतना इच्छा करते ही थाकुर्जी उसी समय में आकर की उसकी हिर्दय में जैसे एक प्रवेश करें और अपनी आम का अंदर से कुंड़ी लगा कर बंद कर दे हैं थाकुर्जी को निकलने का रास्ता नहीं मिलती है कर देखा सुनने की अगर सचमुष से अगर कोई यहां आगे और यह भागवत कथा में सचमुष से कोई बैटी गया तो बहुता मैमा था हम बताए नहीं सकते वह व्यत्ती कितने बड़े बुन्यात्मा हैं इसलिए यहां पर बता है सुस्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् हर देखा तहीं सकरे किस्या वैख यह खांगलाचर那 हैं कर दिया आसी वासलिस प्रयोजशन हमारा रहा क्या मुश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् बीबत भागबतं रसमालयम मुझोरा हो रसिका भूभीभागधां बगया कि कथा सुनने से मिले गातिया कि तर्था नहीं ये भागबत कलपविख्या कल सुन रहा है मतलब किया जो मागों वहीत में मिल जाए तो गुरुजी एक कथा सुना थे बल एक समय को एक राजा सिखार खेलने के ले गया और सिखार खेलते बड़ी दूर तक चला गया साम हो गया बड़ी ग्योर से उसको प्यास लग रही थी और एक पेड़ को निचे बैठे गया लेकर उसको पताई नहीं था यह ब्रिक कल पर बढ़िए जब बैठे गया ठक करके वह सोच रहा है अगर में राज महल में होता ना मरी राणी पत्नी कितने सुन्दर सुन्दर महाराज पीओ उसने पान कर लिया फिर सोच रहा है अगर राज महल में होता तो मेरी राणी च्छापान भोग और च्छत्री से बेंजन सजा करके ले आती बास उसको पता नहीं कल पर निको जो माह मिलेगा इतने में बड़े सुन्दर च्छापान में भोग और च्छत्री स करता इच्छा करते ही बड़े संदर गदी नहां से आगया अभी उसने सो गया कल्पवर्खे मतलब होता है जो मांग हो लेसले ब्सक्राइब यहां लेकिन यहां आपके साथान करते कैंट मैं क्या साथान करते हैं थार्फजा लेकिन हमें यह सिखने चाहिए हमें यह कल्प बिखे से मागना किया यह चीज़ को सिखो नहीं कि तुम ठक जाओगे उधार में दिया कोई गरीब रामन का उसको पास भी गई आगी बैचला गरीब रामन उन्हें ध्धन को पर कि आला धना की धन कुछ मतलब जिसको पास में स गईया है गईया को खाने के लिए तुम ने क्या मागा मेरे को गईया के लिए तक चुना हुसी देदो तातपर जय क्या है तातपर जय है अगर हमने यह भागवत से यह दुनियादारी चीज़ मांग लोगे ना जैसे मानोग कुबरे को प्रसर्ण करें, चुन रुसी मांग लोगे बेटा नहीं बेटा दे दो पैसा नहीं पैसा दे दो बीवी दे दो वे ट्टी की साधी नहीं हो ये थे लेक्न अगर यह चीजी मांगे लिया ना मानो हम बज्चित हो जाओगे नहीं ये धुनियादार चेज्च मत मागो जो एक चीजी मागो तो तुम्हे सारे चीज में लिए वह क्या है भगवाल की बद्धी और भगवाल की प्रेम इसले स्री हनमंत लाल उपर में प्रभु राम जब प्रसन्ड हो गई मुले बिटा बरमागों देख हनमांद से सीख लो हनमान जी क्या मागपे हैं मुले बार बार बरमागों हरसी देहो स्रीरंग बदा सरज अर्पाइनी भकती सदा सतसंग यहनिवांजी कहते हैं, मेरे को सत्संग आपगी चर्णा की भक्ति दो, स्री चैना महाप्रभु क्या कहते हैं, मले न धनम, न जनम, न सुन्दरी, कभी ताबा जगती सता, पलहे ब्रभु, हमें ये दुनिया की कोई चीज नहीं चाहिए, आपगी चर्णा में जन्म जन्मांत करता की चर्णा में हमें अहितु की अनुवाईनी हमें भक्ति दे दो, तुमारी चर्णा की हमें सेवा परदान करते हैं, सब मिल जाएगी तो जब भगवान की तुम बेटे बन जाओगे, तब पिता जी काता सारे संपति का मालिक तो बेटाई तो बनता है ना, वो हँतना हम की सुगन है, बोल्ब्र स्व्रश्रीत आफन जाद्श वemand की चाहिए जई स्री रथे, निंगाम काल्प qalp पक्का हुआ फ्ल है एक तो पका हुआ पहल में तोता में निजाता बिठास आजाती है और दूसरी चीज यह वह तोता में एक विश्य स्गून है वो किसी कच्चा भल में चौंच नहीं मारेगा, ओपल पका हुआ होगा खमी कौंच मारेगा मतलब एजो भागवत है यह पका हुआ पच्चा भल में यह पका हुआ फल है, जो ऊसे चौंच मारे, garage वौपल कहाँ था प्रिख्षा कि समसे उच्चाई साखा में था लेकिन जो फाल को और कोई नहीं देखवाए किसी ने देखा कि वोले सिल्सुदेव गोस्वामी यह फाल को देखे मतलव किया मतलव है जब तक कोई गुरु परंपरा को ग्रान नहीं करते हैं तक वो भक्ति रस्तों के प्रावपन नहीं कर सकते हैं इसलिए गुरु परंपरा हमें चाहिए फैर उदाहन देखे अगर इतने उच्चाई साखा वर अगर कोई यह से आमदा फ्ल हो तो तान्यां जो चमारे लेकिन वहां से घीरा अगर गिरेगा तो किया होगा फट जाएगी फट नहीं गया अगले नहीं पटा नहीं बलकि जितना नीच्चे आता गया ना उसमें और भी मधुर आता रहा और भी मिठा आया जैसे उदाहन दिया यह फाल को सबसे पहले किसी ने खाया मले भी नारद जी को दिये तो इसले वकपार सुफस्वा मी का अनिचे शुबडव स्वामी का मुंसर निकला ना उसमें ऑऔर ही मिठास सब्सक्राइब को नहीं को नहीं प्रिया सुपस्री ब्रिसभार जाया पबीत्र चंचो प्रिया चुम्बनेन कि यह प्रियत होता था इसलिए कभी-कभी राधार नहीं इनको कृष्णा रुकुमान करें कि कभी उनको चुम्बन करते थी चुम्बन करते थे लाधाजी की जो अधरामरत यह तोता की फॉंट में लगा हुआ इसलिए उतने सारी रिशिवनी होते हुए भी-पिता-जी-पिता-जी बैढते हुए भी-पिता-जी-बएट वही इसलिए कफास विशुकते और्पित्र शन्जुतम भाईया इसको खूप पीओ ये रास को खूप पान करो पहले आपने बताया ये भ़ल आ को फितेना फल को खाते ही फल को खाते ही लेकिन आप कहें ओ पीओ ये एसे के फ़ल है जिसमें घुटल भी नहीं जिसमें छिलका नहीं जिसमें कबल रसी है, कबल रसी रासे जिसमें, कुछ है ही नहीं, यह फिते हो लेकिन अब ही जिस रच को पान कर रहे हो, किधर से बी रहे हो? आठीज को हमाईंद को ZelegEC मोह में कोई चीज को पीऊटाही हुआ निचे निकलेगा नीं अभ अंधर उसक कर शक्या में निखलें निचे लेकिनि कानों से जो सबार भीन वह कभी निकलेगा नहीं इसलिए रस को कानों से पी जाती हैं बहुत तक पीएंगे बहुत नहीं हो जाता है तक तक पिता है इसलिए खूब पीओ बहुत निकल जाती सब बहुत निकल जाती है पी तरफ में और दूसरे तरफ में निकल जाती है इसे क्या पाएं पीओगे तो हो यह लेकिने निकलेगा नहीं है एक उदार नदिया अध्यान देगर सुना जैसे कोई कलसी है उसमें छेदी छेदे अगर कोई इसमें चीज़ डालो तो क्या होगा निक अगर उसमें कोई चीज़ डालोगे ना पाणी वो कभी निकलेगा नहीं क्या उपाएं अगर वो कलसी को पाणी में डुबो कर रखे तो भलाई जितने छेद कीमें हो वो निकलेगा निकलेगा नहीं कर उसी तरह जद्य भी हमारी अंदर में ताम प्रोध लोग है लेकिन तो में प्रभु की कथा सुनते रहो गें सुनते रहो किसा क lying कभी निकलेगा नहीं जयासे काम does it है लेकिन अभी किसको काम सता रहा है लोग सता रहा है ना मो शता रहा है किसी को नहीं पी सकते हैं कि अब दो प्लेक पी सकते हैं बाल कोड बलै कि भावुक और एक रसी एक बावुक और एक रसी किम यहीं दो बैक्ति ही यह कथा रस्थ को पी सकते हैं बड़ी तो प्ये हैं समझ भक्तों ने एक लस्वान tar Alle कि लेकिन कि पूर्ण रूप में किसने पांगी बलए ब्रेज की लोपी ऑने जैसे यह रस को पान की ऐसे और कोई नहीं पांग कर सकते इसलिए इनका नाम आम गोपी मतलब होता है इंद्रियां और पी मतलब होता है पिना जो नित्तनिरंतर कृष्ण भक कि रस पजो पीती रहती है इसल लिए भागवत की आसरी बाद देता है हमें भागवत की आसरी बाद देती है लेकिन ये गोपियों ने जैसे भक्ति की है इनकी बरावर जगत में कोई भक्ति नहीं है इसलिए कृष्णा गीता में एक बहुत बड़ा प्रतिग्या किया है मेरे को जैसे भजन करता है उसकी अनुरूप में प्रहिं प्रताण कर देताओं लेकिन गोपियों को पासमें जाकर कीृष्णा हार जाते हैं लहे गोपिया ब्रह्मा ज़े से परमायू लेकर के तुम्हारी प्रेम को रिणी को में कभी चुपा ने पाऊना तुम्हारी रिणी में तो एक्तों में बसीवुत हो गया तो तुम लोग नमरे को प्रेम करने के लिए दुनिया का सारे बंधा को तुम लोग में तोड़ दी और एक निश्ट में तो तुम लोग ने प्रेम की इशने भागवत आसरी राद ने गोपियां जैसे हमें भगवान की बद्दी करने चाहिए बड़ शीव दावन विहारी राद राय की जै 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 स्री रादे!!! एक मिटे के खर लते हैं क्योंकि वो प्रेम कली उल्हाम में केसा लिएगा ? क्यों बड़ रही क्र सुद्दी क्यों ह diyorsun風 से हम प्रेम से मिल सकती थी हिए न Oui tantso सब के सब मेरे पीछे ताली बजाते हो गये ताली बजाते हो गया है भगवान को पास में गये वहले प्रभु आप जगत में ऐसे हरिनाम प्रेम लाए हो सब तो वह प्रेम की बाढ़ में बाहर दिया अब देखो तो कहीं स्थान दो थाकुर जी बोले देखो जब यह हरी किर्टन होना जो व्यक्ति यह ठाकुर की नाम उद्रहन करेंगी उनका पाप तो सरतों पर उड़ जाएगी लेकिन बैठे की कहां पर जो हरिनाम नहीं करेगा इसलिए सब के सब मिठी मिठी ताली बजाते हुए पिछे पिछे हरी किर्टन करने से जिवन का सारे हमारी पाप सतम जाएगी और भगवाली पिछे हमें प्रेम हुद परना होईटी है Hare Krishna Hare Krishna Hare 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 Krishna Hare Krishna Hare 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 श्रिज्यट स्рьमूश पर हुआ पर कुछ सुखर कि अन्य उद्यकार रंहे आधर्युम कैने कृष्ण कृष्ण हरे हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे क्रिष्णा ह्रे राम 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 रहे हरे Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare हरे राम, हरे राम, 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 र बिश्म बिश्म हरे आरे रे राम रे आर्बा राम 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 ने आरे भर्म रामपो हरी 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 दॉसम भा मी अननी ऑब शेवा तुझय में राज हे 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 राज ह अग्षे, क्या है, तंपूदे काते फफिर्serी को मेन आए हु Shape अभी ये घोर कली जुगाया अभी ये कली जुग से ढरते हुए ये सौनगादरी सियोने स्री प्रम्हाज को पास में गए मैं आपना मन से चक्र अभी जह कई ए चक्र जहां गेना है पर बजन करते हो चक्रत कहां पर गिरा बलस्री नमे सारण नमे सारण कोई गए हो कोई नमे सारण गई हो और कोई नहीं गई है अब बता जाना चाहते हो तो आध उड़ा सब्सक्राइब ले जले लागा कि अधियर नमे सारण में जहां पर यह चक्र गिरा वह पूर पाता लोग भैद के लागा चबीस घंटा वहां से पानी निकलती हैं वह प्रीत्र पानी पास में सरी गंगाजी प्रभाव हो रहे हैं पास में बड़ी मनरों अस्पान हैं वहीं पर सौनों का दिरीशी लोग लेकिन ये जग्यां करते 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 उनका उद्ध कि जल गी उनकी गोफी है लेकिन उनको मैं वहां पर पहुंचेंग ये सुटा मतलव को चलाते हैं। कि यह सब से पीछ है वहां पर अठाशी हजार इसे लोग वैठ हुए थे लेकिन सारे ब्रह्मा ज्यान को पिछ वैठने पर भी शबकुछ उन्हें अगर कोई सोचेगा हम क्या काम लिखे बड़े जानते हैं अरे हम बहुत लिखा बड़ा स्धंद किये में पीएश्डी संस्कृत में हमने पीएश्डी किया हम तो स्वयम सांस्तर को पढ़ करके समय जाएंगे कि यह जो ब्रह्म ज्यान है यह गुरुमखी विद्या है इसी जगत में देखना इसी जगत में देखना कोई बच्चे कि टीचर को पास में जाना उसाधार नहीं जयसे बॉतर मन्त ना उससे जहर पढ़ोगा ना वह जहरी जहर निकलेगा अगर कशी सुद्धा साधु की आदूगत में पढ़ेगे फिर हमें इसकी अंब्रतत्यों की प्राप्ति होगी जैसे देखो गुरुजे गुधार नगते जैसे एक सब्सक्राइब सब्सक्राइब तोन नहीं देखो कैसे आप कहां गए थे आप कहां गए थे इसका मतलब है मेरे को पता नहीं आप कहां गए थे मतलब है आप जहां गए थे वो गलत जगापर गए थे क्यों गए थे लेकिन एकी सब्सक्राइब आप कहां गए थे मतलब क्या तुम जहां गया था ना मेरे को पता है तुम कहां गया सब्द ये कि है पानी वाले अभी नहीं जब किर्टन होगा तो इसलिए सब्द एक ही है लेकिन देखे ना जब इसको टोन बदल जाती है वो पूरा अलग सब्द हो जाती है क्योंग ये ब्रह्मा विद्या है ये अपनी आप पढ़ करके समझने वाले बस तो नहीं नहीं नही अलग ज्यानी अलग जोगी अलग भोगी अलग आप देखा इतने टिका कैसे हो गया सब्द देखे इतना अर्था कैसे निकले लिया जहां सब्सक्राइब इसलिए लेकिन प्रश्ण है फैर इट का जो टिका सही सही को न समझ सकता है भगवान कहते हैं भध्या माम एक यार क मेरे ह हृद्ये को समझेगा ज्यानी नहीं समझभाएगा कर्मी नहीं जोगी नहीं कमलो भग्तव ही मेरे हृद्ये को समझथा और को ją समझता है इसलिए सरी सुताव सौनें गादिनी लोग कहते हैं आप गुरु जी की किर्पास से ही यह सारी Bibrhäll बित्या को आप समझें इस कलाबस्नीन जुगे जना मन्दास सुमंद मतयो मन्द भाग्य जुपद्रता ये तड़ी में प्राई करेकर लोगों कम आयूट जिंदा रहेंगी पहले पहले ना सत्त जुग में तो एक साल रहते थे एक लाग साल तृत्या जुग में क्या हुआ एक सुन हटा दो हो गया दस साजा जाई दौा पर जुग आगे शुग कितना रहे और ऑर जोटा दो। कितना रहेगा तस और जोड़ दोगोर सब्सक्राइब ना और पर एक सुन हटा दो थे जाएगा सब्सक्राइब यिशंद सब्सक्राइब तो पहले जो टीवी इंटरनेट जो स्मार्ट फोन है यह तो जीन को सत्यानास कर दिया जब पहले लोग क्या करते थे गिता बढ़ते थे राहाइन बढ़ते थे अभी समय हो तो टीवी को अभी पहले एक चानल था अभी सारा दुनिया की चानल आ गई आपको गुंडा गिर्दी वदमासी चोरी लड़की वाजी करने के लिए कहीं जाने का जरूती है शिखने की जरूत निकार टीवी को लो और उसको सामने बैठ जाओ उसको देख देखें सब कुछ उससे ही सिख जाओ गया कहीं जाने का जरूती है यह एक कली जुगा गया है इसलिए परण्फोन आगे आप पता होगा साची प्रिथीं हाथ के मुटी में आगे सारे प्रिथी बीथीe हाथ के मुटी में आप्टेशन हो तो तीन भर उसमें लगे हुए और इंटर्नेट में तो साधी कर लेते हैं और उसमें डाइवोस कर लेते हैं इसमें आगे दुनिया इतने जीव को यह विगाड़ने वाले चीज है यह कुछ दिने पहले मैंने पेपर बढ़ रहा था उसमें लिखा हुआ था कि जो मोबाईल पिता माता के लिए कितने आपद लिया था और पिता माता उसमें 20 पैंड दिया था यह मोबाईल कितने दुनिया को कैसे विदार ना है मोबाईल पहले था निए क्या दुनिया चलने रहे थी बहूत अच्छे तरश चलने थी सभी का दिमाग इंटम पीसफुल था अगय मोबाईल एस है ना आपको पीसफुल रहे नहीं ने गए है सब्सक्राइब तրस एंद्ट करेंा एंद बहुत अच्छे तरह से चाल नई कोई जाता था एक दम पर सारा ना जंजाल चोड़ जाता था तिह जात्रा में सारे जंजाल मोबारी कोन खा रहा है किसका तब्यक कोई बाहतरों गया कोई किया आप देखना वह सारा दीन होगा अब तिरत हमें तो गए सारी से लेकिन मन तुमारी कहां पर पुरा घर भी इसलिए कहते मंदा सुमंद मत आयो कल ज सब्सक्राइब पर जुपदृतता युपदृतता मतला अगर पत्नी अगर सथ जने करने लगता है अगर सथ संग में गेया थोड़िसी परतानाम भजन करना सुर्ट कितारी गया है यह कोई भजन करने करने करिया अभी तो इस मखंधी गलाती जलग क्या थारना आगती अर बिटा थो माला जब करने कोन सा भी मार्वी तुन भी उमर दर्ब अब्संट इतना उपध्रव है पत्नी अगर भजन करते हुए पत्ति अगर सबसंग में पत्रिय वह घर जाए इतने उपध्रव भजन में और कली जुडु में इतना उपध्रव हो बताओ कल्यान के से प्रश्ण प्रश्ण यह पूरी भागवत यह द मेरे को बोलना प्रश्ण पहला प्रश्ण अत्मा का यह आपमा को सांती कैसे मिलें देखो जगत में सबसे जो अनमल बस्तु सांती है अगर तुम्हारा पास में अरव घराव रुपी आहे लेकिन सांती नहीं वो पैसा की कोई महत्तों तुम्हारी है बड़ी सुंदर नौप चाकरी कर रहे हो लेकिन तुम्हारी घर में सांती नहीं वो नौप चाकरी का भी महत्व है भले जगत में तुम्हारी बहुत बड़ा नाम है लेकिन घर में सांती नहीं वो नाम का कोई महत्व तुम्हारी है अगर दो रोटी में अगर सांती मिलती है यह बहुत बड़ी चीज है किइसले जब जगत में सबसे बड़ा जो अनमल बस्ट क्या रहरा शांति जीवन चैना सब्सेंद करते हैं कैवा एक वहला प्रष्णा क्या है आत्मा को को सांति कैसे मिलेगी हैं दुसरा प्रश्ण है कली जुग में भगवान को पाने का सबसे सरलव पाय किया देखो प्रश्ण ना सांति नहीं पा सकता है इसलिए दुसरा प्रश्ण है कली जुग में प्रभु मेरे को सरल पाय किया है तिसरा प्रश्ण है भगवाल क्रिष्ण की तथ्या स्वाब लेकिन एक होता हुए भी क्रिष्ण का तीन दामे एचेशन के ब्रण दावन दावन तह के रहता हुए उसलिकर एक होने है इनकी तीन इस्वरुण बदावन दारे मेंझे उसलिए dado Aha में रहते हैं तो dodat of the जहके पॉर्ण ने दौर्ण देर कहा है पुर्ण तर रहते हैं जब रहते हैं सब्सक्ता पुर्ण। इसलिए हमें कृपा करके यह तीनों कृष्णा की कता है जो चौथा प्रश्ण है केवल कृष्णा कता नहीं जदा जदा ही धर्मस्य उसको मत चलाएगो बच्चा उसको जरूरत में चलाने का अभी थंडा हुए चुब बैठे तुम जदा जदा ही धर्मस्य ग्लानीर भवति भगवान राम बन करके आए रावन को मारे नरसिंगर रूप में हिरन का सिमुक मारे प्रलात को रख्या की बामन अवतार में बली महारादिक ग्रिपा की और कदी जितने अवतार इनकी अवतारों का भी गथा सुनाओ जब उनका पंचमा प्रश्णे हैं भगवान की जो सब्सक्राइब ते पुतनक्वाय। जब एकमेना को और सकड़ कुमारी जिए और बगवान दसनीतर किया सत्य प्रभु की जो अद्भूत जैसे हैं जैसे हमें सुनाब और उनका चटमा प्रश्ण भगवान जब यह दुनिया छोड़ करें गए अभी कली जो धर्मकली जुग में कहां पर आश्रे दिया है अब घृपागरे गारें इस सारे प्रश्ण का उतर दो जह उननने इसे प्रश्ण की इनका प्रश्ण सुन करें के इंती संप्रश्ण साइष्ट विप्राराम लो महर सनी इनका तब प्रश्ण सुन n. 9 प्रश्ण कोई दुनिया दारी प्रश्ण नहीं यहां सिख्या देते हैं अगर किसी साधू को पास में जाओ ना प्रश्ण किता में साधू करें नियुक्त करेंश्ण ना प्रिश्णा कहते हैं मेरे जो भक्तों का पहला लख्यने मत कथा बदगता चिंता वहर समय मेरी कथा मेरी भक्ति मेरी भजन में डूबी बता मेरा दुनिया में क्या करती तुलसिदास ने क्या गी है अगर किसी भक्तों को अगर प्रसन करना चाहते हैं उनको हरी समध्य प्रशन करो ठाकूरी समध्य प्रशन करो प्रसन हो जाएंगी इश्रे जितना प्रशन था कोई दुनिया दारी इधर उतर का कोई कोस्चिन नहीं क्यवल प्रशन था भगवत समध्य प्रशन बड़ा प्रसन हो गए प्रसन हो करके पहले बले मैं पहले अपना गुरजी को प्रणाम करता हूँ प्रणाम करके फ़र तुमारी प्रश्टर का उतर दताओं बन्नाम गुरू पनपद मपरादा आ सुर्ची सुवासा सराथा अनुरागा शुर्ची दुवासे सराथे अनुरागा आ बन्नाम गुरू पनपद मपरादा बन्नाम गुरू पनस्टतत दुर्चरागा गुरूजा की उनना प्रणाम किये hackranaketty 향 Robert Guruji को नहीं बले साधार्ना तुमेरे गुरुज नहीं बले वो को नहीं बले से शुदेव दस्वाम साधारना बच्चा बैया दी गर्व में नौ महिना रहता है लेकिने मेरे गुर्दव तो सोलो साल तक रहे वो गर्व से बाहर निकलना नहीं चाहरे थे इतने में ब्यास देव जी बोले बेटा को दो मा तो क्यों एतना करते तो बाहर लिकलart गर्व से आवाज आईबल नहीं मैं तो यहां खोश हूँ मैं ठीक आगा हूँ एकक्ति विल्कति टो बहुत आईस्वर यह वह ताडवार रहने का लेकिन ब्रहु की भक्ति नहीं हो रही है समझे अब प्रतिकूलबस कि लेकिन साधारन नजागा अगर प्रहुरु की भक्ति हो ना समझे यह सबसे वह बड़े सिद्ध महात्मा थे इसलिए इसके आवाज होती है इसलिए वह महात्मा जी क्या करते थे वह चारी तरफ में ना कांटा मचली का कांटा बिच्वा बीच में बैठते थे बहले क्यों लोग हमें यह संजे यह मचली खाने वाला वावाव और मेरे पास में नहीं आई कियों को बड़े सिद्ध महात्मा थे शराओ दुनिया जाते थे बेटा का यह हो गया बेटी की हो ग भर में परिशानी उनको बजने करने नहीं देते थे इसलिए यह स्वस्ता के लोग मेरे पास से दुर रहे क्यों कि वगवान की भक्ती होगी और उनका जोए कि सिस्य हुए स्री गौर की सुर्दार वो क्या करते थे वह पाइखाना का अंदर में दर्वाजा अंदर बंद कर बढ़े यह बढ़े हैं यहीं पर बढ़े हैं बलकि पाइखाना की गंत बद्व अच्छी इसने दुनिया दर विश्वय का बद्व गंदी है इसलिए वहीं पर बैटी करें कि प्रभू क्यों भक्ति करते इसलिए सुद्देव वस्वामी कहते बही है मैं तो बढ़िया हू इतने में बलकि क्यों आना नहीं चाहते हो बली यह संसार माया मेरे है यह संसार माया है हर बच्चा मातरी गर्भ में जब साथ महिना हो जाए उसको सारी पुर्बजनम की बात याद आता है साथ महिना में लेकिन साथ महिना में इसको ध्यान आती है वो देखता है पेट में क ताटी पेसाव खून पी माल मुत्र और पैट में बच्चे को उपर पतला कभर रहता है पैट में क्या पता होगा पैट में तक पतला कभणा गाल तो कहीं लगेगा कि ये पेट में कितना दिन तर नौ महीना तक बच्चा रहता है अभी तुसर आटाज बातरून पाइखना हो गया पहले जैसा सित्ता अगर दो चार घटा अगर टाइलेट को अंदर कुसो बंद कर रहता हो कैसे लगता लगे गा उसी पेट को अंदर में बेटा कितना दिन रह है नौ महीना तक इसलिए उसे समय भगवान को फुकारता है बोले प्रभू मेरे जल्दी जल्दी नरग से निकालो भगवान के अभी क्या घर हो गई बोले प्रभू मैं समझ गया हूं जगत में कोई किसी का नहीं है सूप का समय में सारा दुनिया थे हैं बेटा बेटी कर्म का फ़ल भो कर रहा हूं पत्ति का हो बेटा का हो बेटी का है को यतर साथ में नहीं नहीं वो दूप के वल अकला भुगना बढ़ रहा है यह संसार के वली संसार जूटा है और के वल मतलब का संसार अभी बताओ क्या करोगे एक बार प्रभु अगर आप जन्म दोगे ना मैं कान पकड़ता हूं तभी यह जूते माया में मैं नहीं फसूँगा उठते बै एक बाल पक गया ना ऐठ अकरोगे कितना हरी ना करेंगे हो कितना समय टीवी देख रहे हो कितना समय तु इधर उधर को बात में दमाते हो लेकिन जब एक बाल पग जाए हम क्या करते हैं उसका हम उखाड देते हैं इतने जल्दी हमें बुढ़ा बना रहे हो अभी हमारे कोछ भी नहीं हुआ फर दूसरा बाल भी पकता है उसको भी निक उसको भी उखाड देते हैं लेकिन जब खिचणी बन जाए क्या करते हैं पर कलर करते हैं थोड़ी हमें बुड़ा बुड़ी अभी हमारे कुछ नहीं हुआ ठाकुरुजी कहते तरक में दूसरा वार्नी की दूंगा बल क्या दोगे आखों में देखना काम हो जाए पर बढ देंटिष्ट को पास में फर बत्री सिदांत लगा पड़की खिलिट लागर कहसते हैं भगवान के फर चौथा वार्नी की दूंगा बल क्या दोगे तीन प्यार से कमारी चार प्यार हो जाए तो दो प्यार से तीन प्यार हो जाए तो दंडा पगणना सुर कर अगे कमड़ तोड़ दूगा तेरा फेर अगर नहीं सुनोगे ना फेर पंचमा थीत वार्मिंग नहीं पर राम नाम सत्य है राम नाम सत्य है इसने भगवान खुद कहते हैं आमना माहा को यह जो जम महराजी की काल की यह एक-एक वार्मिंग है यह एक-एक हमारी वार्मिंग है भगवा झाल